असम के लोगों ने बहुत स्वागत किया है और ये यात्रा असम के हित में है, भारत के हित में है और जो भी महत्वपूर्ण मुद्दे हैं वो ही हम इस यात्रा में उठा रहे हैं और लोगों का बहुत जन समर्थन मिल रहा है।
जी। जी।
मैं तहे दिल से उत्तर पूर्वांचल के सभी राज्यों और विभिन्न समाज के वर्गों वर्गों का मैं आभार प्रकट करना चाहूँगा।
मैंने देखा सर आपने काफ़ी मेहनत की। यात्रा जब भारत जोड़ो यात्रा निकली थी तब कुछ भी नहीं हुआ था, लेकिन जब भारत जोड़ो न्याय यात्रा निकली और ये यात्रा जब असम से होकर निकली तभी हम इतना हंगामा क्यों देख रहे हैं?
देखिए, क्योंकि भाजपा को अपेक्षा नहीं था कि इतना जन समर्थन और इस यात्रा को मिलेगा, लोगों इतने भरी तादाद में बाहर निकलकर आशीर्वाद देंगे और उस और लोगों के अंदर जो आक्रोश है विभिन्न समस्याओं को लेकर, अब सबसे ज़्यादा भ्रष्टाचार को लेकर, वो जो आक्रोश अब पैदा हो चुका है, उजागर हो चुका है, उसको दबाने के लिए आज हम देख रहे हैं कि असम में सब प्रकार से यात्रा को विफल करने की कोशिश किया जा रहा है। और ये एक सच्चाई सब लोग जान चुके हैं कि अब देश में सबसे भ्रष्ट मुख्यमंत्री अगर कोई है तो वो असम के मुख्यमंत्री Himanta Biswa Sarma जी हैं।
उन्होंने अभी एक ट्वीट किया है, कहा कि राहुल गांधी पर वो एफआईआर करवाने वाले हैं, बैरिकेडिंग तोड़ रहे हैं।
देखिए, मैं तो पिछले तीन चार दिन से माहौल देख रहा हूँ, माहौल अच्छा नहीं है। बार बार बीजेपी के कार्यकर्ता और कुछ गुंडे लोग हमारे यात्रा में जो लोग हैं उन पे हमला करते हैं। जयराम रमेश जी पर हमला हुआ, हमारे प्रदेश अध्यक्ष भूपेन बोरा जी पे हमला हुआ, उनके नाक से खून बहने लगा। कुछ दिन पहले बहुत से गुंडे राहुल गांधी जी के पास आकर एक अभद्र व्यवहार कर रहे हैं। तो धीरे धीरे मुझे तो विपरीत लगता है कि सुरक्षा से ज़्यादा Himanta Biswa Sarma जी असम में एक ऐसा माहौल बनाना चाहते हैं ताकि कोई गुंडा राहुल गांधी जी पर जानलेवा आक्रमण करे।
कल उनको मंदिर जाने से रोक दिया गया।
देखिए,
किस बात से डर रही है बीजेपी?
वो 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 तो वही जाने, पर मुझे तो आश्चर्य होता है कि भाजपा अपने आप को राजनीतिक रूप से सतर्क समझती है, राजनीतिक रूप से अपने आप को चाणक्य समझती है, पर वो नहीं जानते कि इस इस सब हरकतों से, राहुल गांधी जी को मंदिर जाने से की हरकत से आज वो अपने ही दल को नुकसान पहुंचा रहे हैं और हमारे हाथ और राहुल गांधी जी को और ताकत दे रहे हैं। धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद गौरव जी।